जय श्री कल्कि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। कल्कि भगवान का प्राकट्य बस अब होने ही वाला है, लेकिन सावधान, कहीं पछताना ना पड़े। आखिर क्यों मैं जब एक तरफ खुशखबरी दे रही हूँ तो दूसरी तरफ आप लोगों को सावधान रहने की बातें कर रही हूँ। दोनों बातों में बहुत अधिक विरोधाभास। आप लोग भी समझ रहे होंगे कि आखिर ये किस प्रकार का टाइटल मैंने लिया है आज के मेरे वीडियो के लिए। भगवान कल्कि का रहस्य जैसे जैसे समय आगे की ओर बढ़ता चला जाएगा, ये एक ऐसा गूढ़ रहस्य है जिसे समझना आज के मानव के लिए नामुमकिन है। कल्कि भगवान को समझने के लिए और उनके रहस्यों को जानने के लिए खुद को करना पड़ता है तैयार। अब आती हूँ आज के मेरे वीडियो के टॉपिक पर। भगवान कल्कि विष्णु भगवान के अंतिम अवतार, यानी भगवान विष्णु अब अंतिम बार इस युग में अपनी यात्रा पर हैं, डिवाइन जर्नी में हैं और उनके ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारियां, क्योंकि एक पूरा युग शिफ्ट करना है और चौंसठ करोड़ आत्माओं को भविष्य मालिका के अनुसार जो मैं नंबर आप लोगों को बतला रही हूँ, चौंसठ करोड़ आत्माओं को ले जाना है सतयुग में, और सतयुग का आगमन तब तक धरती पर नहीं हो सकता जब तक कि क्राइम का, करप्शन का, इनजस्टिस का, असुरों का खात्मा नहीं होता। और आज का इंसान यदि खुद के बलबूते पर खुद की शक्तियों का प्रयोग करके ये करना चाहे तो परिस्थितियां आज उसके हाथों से निकलती चली जा रही हैं, यानी situations at present time is out of control. अगर कोई भी प्रेजेंट सिचुएशन को कंट्रोल करने की कोशिश भी करता है तो लेग पुलिंग करके उसे लोग पीछे खींच लेते हैं, उसकी बदनामी करने लगते हैं। भगवान कल्कि जो अदृश्य हैं लेकिन अपना काम करते चले जा रहे हैं, एनर्जी फॉर्म में, सूक्ष्म रूप में भगवान कल्कि इसी धरा पर है मौजूद। लेकिन कल्कि भगवान का प्राकट्य, हर कोई भगवान कल्कि आज बन बैठा है। हर दिन एक नए कल्कि, एक नए अपनी कहानी लेकर आपके सामने आएंगे। भगवान कल्कि का बस अब प्राकट्य होने ही वाला है। इसी बात से आज लोग दूसरों को न सिर्फ चीट करने की कोशिश कर रहे हैं, बल्कि दूसरों को अपने शिकंजे में लेते चले जा रहे हैं। विनाश काले विपरीत बुद्धि। अब जिन लोगों का खात्मा होने वाला है, जिन लोगों की इस युग में अब अंतिम यात्रा है, अब जिन्हें नहीं जाना है सतयुग में, अब जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है भगवान कल्कि के द्वारा, जो लोग अपनी बुद्धि और अपनी शक्ति पर अब भरोसा नहीं कर रहे हैं, दूसरों की बातों में जल्दी आ जा रहे हैं, कारण उनके ऊपर नेगेटिव एनर्जी का बहुत अधिक प्रकोप चढ़ गया है और वो चाहते भी नहीं हैं उस नेगेटिव एनर्जी से बाहर निकलना। आज के समय में जब भगवान कल्कि के प्राकट्य को लेकर हर दिन एक नई बात इंसान के सामने आ रही है, तो इंसान भी कहीं ना कहीं कंफ्यूज्ड है किस पर विश्वास करें और किस पर नहीं। लेकिन जो आत्माएं प्योर सोल्स हैं, जो आत्माएं डिवाइन एनर्जी के साथ ऑलरेडी कनेक्टेड हैं, वो नकली कल्कि के प्राकट्य पर कभी भी विश्वास नहीं करेंगे, क्योंकि नकली कल्कि के प्राकट्य पर विश्वास करके यदि ऐसे लोगों की पूजा और ऐसे लोगों की बातों को अपने जीवन में यदि इंसान फॉलो करेगा तो वो पाप का पात्र बन जाएगा। और जो लोग छोटे से छोटा पाप भी करेंगे, यानी भगवान को नहीं जानकर, नहीं समझकर, नहीं देखकर नकली कल्कि की ही पूजा कर ले, करने लगेंगे, उनके फॉलोअर्स बन जाएंगे, उनकी ही बातों को लोगों तक पहुंचाएंगे, ऐसे लोग बहुत बड़े पाप के भागीदार बनेंगे। इसलिए मैंने कहा कि एक तरफ कल्कि भगवान का प्राकट्य बस अब होने ही वाला है, लेकिन सावधान, जिन लोगों को भगवान कल्कि के साथ जिनका जुड़ाव होने वाला है, जिनका कनेक्शन जुड़ने वाला है, उनका ऑलरेडी प्रिपरेशन चल रहा है, उनकी अभी एग्जामिनेशन की प्रोसेस चल रही है, यानी ठोक बजाकर भगवान कल्कि ठीक उसी प्रकार अब उन आत्माओं को शेप में लेकर आ रहे हैं जिन आत्माओं को न्यू जर्नी भगवान कल्कि के साथ स्टार्ट करनी है। लेकिन अब इस समय में जो एक कंफ्यूजन वाली स्थिति चल रही है कि कौन असली है कौन नकली, क्योंकि असली का मुखौटा नकली लोगों ने जब अपने चेहरे पर चढ़ाया है, उनकी लच्छेदार बातें ऐसी होती हैं कि सामने वाला उनकी मीठी मीठी बातों को ही सत्य समझने लगता है। इसलिए मैं हमेशा अपने वीडियो में कहती हूँ कि मन की आंखें खोलिए, तन की आंखें बहुत खोल चुकी आप लोगों ने। तो तन की आंखें सबकी खुली हुई, लेकिन जब तक मन और मस्तिष्क की आंखें नहीं खुलेंगी, जब तक आप खुद से नहीं जुड़ेंगे, तब तक भगवान कल्कि से भी जुड़ पाना मुमकिन नहीं होगा।
इसलिए मैं मैंने कहा कि रहिए सावधान, विनाश काल ये जो स्टार्ट हो चुका है, इसी विनाश काल में लोग नकली कल्कि की न सिर्फ पूजा करने लगेंगे बल्कि उनकी बातों को मानकर अपने जीवन को भी गलत ढंग से जीना स्टार्ट करेंगे और उनके ही कहने पर दान पुण्य इस तरह से करेंगे मानो वो भगवान की पूजा कर रहे हैं, लेकिन वास्तव में वो भगवान रूपी भगवान के नाम पर जो शैतान बने हुए हैं, यानी भगवान का नाम लेकर जो शैतानी खेल खेल रहे हैं, ऐसे लोगों की जब पूजा करेगा जो इंसान इस समय में जो विनाश लीला भगवान कल्कि की चल रही है उसमें इंसान को समझ नहीं आएगा। और जैसे विनाशकाली विपरीत बुद्धि, यानी अलग तरह से उसकी बुद्धि काम करेगी, यानी सही दिशा में ना वो सोच पाएगा ना वो समझ पाएगा। इसलिए मैं कहती हूँ अपने वीडियो में कि थोड़ा सा मेडिटेशन बहुत ज़रूरी है। आप लोग कहेंगे भाग दौड़ में समय ही नहीं मिलता, बिल्कुल सही, बट मॉर्निंग में नहीं मिलता है, रात को सोने के पहले पाँच मिनट तीन मिनट अगर आपने उस डिवाइन एनर्जी को याद कर लिया तो आप निसंदेह सही सोच, एक राइट आइडियोलॉजी को अपने दिमाग में क्रिएट करेंगे, उसी के अकॉर्डिंग आपका एक्शन होगा और आप असली और नकली के बीच भेद कर पाएंगे और सभी के ऊपर विश्वास नहीं करेंगे जिन लोगों ने हर पल दावा किया कि बस अब भगवान कल्कि का प्राकट्य होने ही वाला है, या मैं भगवान कल्कि देखो अब तुम्हारे सामने आने वाला हूँ। ये जो ढिंढोरा पीट रहे हैं लोग, इनसे रहिए सावधान, क्योंकि आने वाले विनाशपूर्ण समय में हर किसी को जो रहेगा सावधान, जिसके मन की आंखें खुली, वही अपनी जीवन नैया के भवसागर को पार कर जाएगा। अन्यथा थोड़ा सा मुश्किल समय उसके जीवन में, क्योंकि वो पाप की नगरी में एंटर कर जाएगा नकली कल्कि के साथ। Thank you very much for watching my video.